नमस्कार संसाइन क्लास जनता रेटियम आपका श्वागत है मैं वेक बरमा आपका श्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लास नाइन का वीडियो लेका आए हुए हैं और इसमें हम लोग मैथ पढ़ाएंगे मैथ मैं exercise 13.6 का question number हम लोग 4 तक देख लिए थे इसमें हम लोग question number 5 देखेंगे क्या कह रहा है कह रहा है कि 10 मीटर गहरे बेलनाकार बरतन की आंतरिक वक्र प्रिष्ट को पेंट कराने का व्याए 200 रुपिया है अधी पेंट कराने का व्याए 20 रुपिया प्रति मीटर अस्क्वाइर की दर है तो बताईए तीन ची निकालने के लिए बोल रहा है पहले बरतन का आंतरिक वक्र प्रिष्टिये पर पेंट कराने का व्याए 22 रुपिया येंगे आंतरिक वक्र प्रिष्टिये छेत्र फल पर पेंट कराने का व्याए बढ़ाबर 22 रुपिया 22 रुपिया येंगे आंतरिक वक्र प्रिष्टिये छेत्र फल का पेंट कराने के व्याए कितना दिया हुए 22 रुपिया और फिर कह रहा है कि प्रती मीटर अस्क्वाइर कि दर पेंट कराने दर 20 रुपिया लेहेंगे प्रती मीटर अस्क्वाइर पेंट कराने का व्याए बराबर 20 रुपिया ठीक है और एक चीज़ और दिया हुआ है एच दिया हुआ है उचाई गहरा है उचाई अनि एच बराबर 10 मीटर तो पहला क्या पूछ रहा है पहला पूछ रहा है कि बरतन का आंतरिक वक्र प्रिस्टिय छिद्रफल देखेंगे उसको डिवाइड कर देंगे तो निकल जाएगा तो लिखेंगे प्रति मीटर स्कॉयर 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 प्रति म बीस रूपिया, रुपया रूपै कट गया, 000 कट गया, ग्याद उने 12, 110 रूपिया, और 110 मीटर, अस्क्वाइब, यह क्या निकल गया, तो हमारा आंतरिक वक्र परिष्टीज शेतर रफल निकल गया, 110 मीटर अस्क्वाइब, कोई दिक्कत नहीं, चलिए, पहला आगे आंसर दूसरा बढ़ते हैं इसका दूसरा क्या कहे रहा है कि Det bamboo छकाता है सिंस्का अधार की त्रिजिया निकालें गे अगार आधार की वरूप्र प्रिस्ट ये च्छेद्रफल, बराबर 110 मेटर स्कॉरम और प्रिस्टिस रिपल यह होता है। 2PiRh और 2PiRh बराबर 110 मीटर स्कॉरम थू इंटु। ॥ primeira का मने समोफ हरें, बाइसे बहरा 3 देदेगे हैं R का मान पता नहीं और H का मान 10 दिया है बराबर 110 मीटर असक्वाइब 22 नी 44, 44 देहें 440 440 गुना 7 बटा R बराबर 110 मीटर असक्वाइब R बराबर 110 गुना 7 बटा 440 0-0 कट गया 11 का 11, 11 चक 44 ठीक है तो आया कितना R बराबर 7 बटा 4 अगर 7 को 4 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 7 को गर 4 से डिवाइड करेंगे तो मारे पास आएगा 1.75 इसलिए R बराबर 1.75 दूसरा निकल गया अधार की तिर्जिया इसलिख देंगे अधार की तिर्जिया 1.75 अधार एंसर ठीक है दूसरा भी निकल गया तिसरा क्या कह रहा है बरतन की धारिता बरतन की धारिता धारिता मतलब आईतन जो भी निकाल देते हैं निकल निकल गया रहेंगे तिसरा नंबर अधार की धारिता अब तरह करना है कि कौन सा बरतन है तो क्या कह रहा है कि 10 मीटर गहरे बिलनाकार बरतन तो बेलन का आईतन क्या होता है पाई रसक्वाइर एच आपको फर्मूला आद होगा पाई आरसक्वाइर एच पाई का मान बाइस बटा साथ आर का मन अभी निकाले 1.75 इंटू 1.75 और 10 अगर गुना करेंगे यहां होगा मिटर क्यू गुना करेंगे तो 1.75 इंटू 1.75 तो हो जाएगा 3.0625 3.0625 22 बटा साथ इंटू 3.0625 इंटू 10 मीटर क्यू और अगर इसको अगर इसको 3.0625 इंटू 10 करेंगे तो आजाएगा 30.0625 22 बटा साथ इंटू 30.0625 अगर इसको 22 से गुना करेंगे हम लोग तो आजाएगा 673.75 673.75 बटा सेवन मीटर क्यू और इसको अगर हम लोग साथ से डिवाइड कर देंगे 673.75 को साथ से डिवाइड कर देंगे तो आजाएगा 96.25 96.25 को मीटर क्यूं यही तो एंसर है तो इस प्रकार हमें क्या समझ माया कि हम आसानी से इसे बना सकते हैं सिर्फ क्या जरुरत था हमें कॉंसेप्ट पता हो फर मुलें पता हो असानी से मिस कॉस्टन्स का हल कर दिये आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़तें कॉस्टन नंबर साथ पांच था पांच था छे कॉस्टन नंबर छे बोल रहा है कि उचाई एक मीटर वाले एक बेलनाकार बरतन की धारिता इसे बनाने में कितने वर्ग मीटर आविशक सीट लगा ठीक है तो अगर हम देखें तो दिया क्या है तो बंद बेलनाकार बरतन की धारिता दिया वह भी लीटर में दिया हुआ है तो सबसे पहले उसको हम को सेंटिमीटर क्यूब में या मिटर चेंज करना होगा लिखेंगे दिया गया है बंद बेलनाकार प्रतन की धारिता बराबर कितना पंद दस्मलव 4 सेंटिमीटर पंद दस्मलव 4 लिटर पंद दस्मलव 4 लिटर तो पंद दस्मलव 4 गुना एक हैजार करतेंगे तो हो जाएगा cm q एक लिटर ब्राबर एक cm इतना होता है 1000 cm q तो हमारे पास आ जाएगा गुना करेंगे 15.4 गुना 1000 तो हमारे पास आ जाएगा 15.4 cm q तो हमारे पास कितना निकल गया धारिता निकल गया 15.4 cm q अब हमें सबसे पहले क्या निकालना है इससे आवेश्चक सीट निकालना है तो सीट जब निकालेंगे हम लोग तो सबसे जबूर चीज क्या होगा हमें आर का जरौत होगा आर का जरौत होगा तो हम आर पर विचार करेंगे तो लिखेंगे लिखेंगे बेलना कार बरतन की धारिता बराबर पंद्रों चार सेंटेमेटर क्यूँ आनि पाई अरा स्क्वाइड एच यह जब ता बेलन की धारिता पाई अरा स्क्वाइड एच ब्राबर कितना पंद्रों चार सो सेंटेमेटर क्यूँ पाई का अमान कितना तो पाई का अमान हमारे पास अगर देखें तो 12 बटा साथ और उचाई 1 मीटर एक मीटर उचाई दिया हुआ है तो यहाँ 22 बटा साथ और यहां हम लोग क्या करेंगे आर के जगह पर नहीं पतार निकालना ही है एज का है एक मीटर तो यहां सेंटीमीटर में तो एक मीटर ब्राबर सो सेंटीमीटर सौ लिखेंगे लिखेंगे एक मेटर ब्राबर एक सो सेंटीमीटर बदल दिये और पंदरो चार सो सेंटिमीटर क्यूब इसको हल करेंगे तो हो जाएगा 22 पर 007 गुना आरा स्क्वाइब रावर पंदरो चार सो अगर हम लोग आरा स्क्वाइब निकालेंगे तो पंदरो चार सो गुना 7 बटा 22 सो 0000 कट गया तो महारे पास बच गया 154 गुना 7 बटा 22 154 गुना 7 बटा 22 और हम लोग अगर 155 को 22 से भागा दने का प्रयास करते हैं तो 7 आता है 154 को अगर 22 से भागा दने का प्रयास करते हैं यहां इधर क्या है आर स्क्वाइब तो यहां आता है 7 तो आर स्क्वाइब बटाबर 7 गुना 7 आर बटाबर अंडर रूट 7 गुना 7 इसलिए आर बडाबर 7 सेंटिमीटर आर का भेलो कितना निकल गिया 7 सेंटिमीटर आपको दिखा तो यहां अभी आर निकाले हम लोग इसके बाद क्या करना है इसमें आविस्टक सीट का बंद बेलना कर आविस्टक सीट कितना लगा आरी संपूर्ण प्रिस्टिये शित्रफल निकालना पड़ेगा हमको चरी आगे बढ़ते हैं लिखेंगे इसलिए बेलन का संपूर्ण प्रिस्टिये प्रिस्टक सीट्रफल प्रिस्टक सीट्वर्ण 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 प्रिस्टक और एज का माल 100 cm2 यह साथ हो साथ कट गया 44 गुना 107 cm2 और 44 को 107 से गुना कर देंगे तो आज आएगा 4708 cm2 यह निकल गया क्या बंद बेनलाकार में कितने छेदरफल हैं अब हमें निकालना है सीट की आविशकता तो हमारे पास सीट जो है बोल रहा है कि वर्ग मीटर में धातू की सीट आविशकता होगी वर्ग मीटर में सीट निकालना है यह सेंटिमेटर स्क्वाइर में आया है मिटर स्क्वाइर में निकालना इसे लिखेंगे आवस्यक स्थीट ब्राबर 4708 देखिए सेंटिमेटर स्क्वाइर को मेटर स्क्वाइर बदल देंगे 100 गुना 100 से भागा देंगे तो हमारे पास हो जागा 4-0 तो 1-3 0.4708 0.4708 देखिए इसको इस तरह करेंगे सोलुसन 4708 नीचे में 1-2-3-4-0 एक इसके लिए पॉइंट एक इसके लिए एक इसके लिए यहाँ आने हो जाएगा मेटर स्क्वाइब बडाबर 0.4708 मेटर स्क्वाइब यह इसका इनसर देखिए कॉस्टन हलका सा लंबा बनता है लेगिन कोई दिक्कत नहीं है आप उशे ऐसानी से बना सकते हैं अगर सही तरीके से कॉंसेप्ट आपको पता हो तो ठीक है चलिए आगे दो कॉस्टन बचा है हम लोग नेक्स वीडियो में दो कॉस्टन बताएंगे सेवन और एट इसके बाद 13.6 जो है एक्सरसाइज खतम हो जाएगी तब तक के लिए थैंक्यू आप वीडियो देख रहे हैं अच्छी बात है अच्छी तरीके देखें समझें और पढ़ते रहें